नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 26 जनवरी शुक्रवार सुबह सवा ग्यारह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। पिछहत्तरवें गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने देश को संबोधित किया। पिछहत्तरवें गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने गुरुवार को देश को संबोधित करते हुए कहा कि मैं देश को शुभकामनाएं देती हूं। कल हम संविधान के प्रारंभ का उत्सव करेंगे। इसकी प्रस्तावना हम लोग से शुरू होती है। उन्होंने कहा, हमारे गणतंत्र की मूल भावना से एकजुट होकर 140 करोड़ से अधिक भारतवासी एक कुटुंब के रूप में रहते हैं। दुनिया के सबसे बड़े इस कुटुंब के लिए सह अस्तित्व की भावना भूगोल द्वारा थोपा गया बोझ नहीं है, बल्कि सामूहिक उल्लास का सहज स्रोत है, जो हमारे गणतंत्र दिवस के उत्सव में अभिव्यक्त होता है। अपने संबोधन के दौरान राष्ट्रपति मुर्मू ने जननायक कर्पूरी ठाकुर का जिक्र करते हुए कहा कि मैं यह उल्लेख करना चाहूंगी कि सामाजिक न्याय के लिए अनवरत युद्धरत रहे श्री कर्पूरी ठाकुर जी की जन्म शताब्दी का उत्सव कल ही संपन्न हुआ है। राजस्थान चिकित्सा विभाग ने गुरुवार को फर्जी सिलिकोसिस सर्टिफिकेट मामले में आदेश जारी कर प्रदेश के जिला अस्पतालों में कार्यरत 9 डॉक्टर व 11 मेडिकल कर्मियों को एपीओ कर दिया है। इस मामले में चिकित्सा विभाग ने बताया कि दौसा समेत अन्य जिलों में सिलिकोसिस के रोगियों को अनियमित भुगतान के मामले सामने आए हैं। इस संबंध में प्रधानाचार्य एवं नियंत्रक मेडिकल कॉलेज जयपुर की ओर से चेस्ट रेडियोग्राफर कमेटी गठित की गई थी। साथ ही जिला कलेक्टर दौसा ने भी जिला स्तरीय कमेटी गठित की थी। दौसा में फर्जी सर्टिफिकेट के मामले सबसे ज्यादा सामने आए थे। दोनों कमेटियों की रिपोर्ट पेश की गई तो साफ हुआ कि फर्जी सर्टिफिकेट जारी कर सरकार के राजस्व को नुकसान किया जा रहा है। जांच में चिकित्सा अधिकारियों की ओर से मिलीभगत कर रोगियों को फर्जी तरीके से सिलिकोसिस बीमारी के कार्ड बांटे गए थे। राष्ट्रीय मतदाता दिवस के मौके पर जयपुर में राजस्थान इंटरनेशनल सेंटर पर राज्य स्तरीय समारोह का आयोजन हुआ। इस कार्यक्रम में राज्यपाल कलराज मिश्र ने वहां मौजूद सभी मतदाताओं को शपथ दिलाई। उत्कृष्ट कार्य करने पर 35 कार्मिकों को राज्यपाल ने सम्मानित किया। इस मौके पर मुख्य सचिव सुधांश पंत ने विधानसभा चुनाव में हुई वोटिंग प्रक्रिया की प्रशंसा की। साथ ही उन्होंने कहा कि हमें इसमें और बेहतर करने की गुंजाइश है, क्योंकि आज भी 4 में से 1 मतदाता वोटिंग के लिए नहीं आ रहा है। हमें कोशिश करनी चाहिए कि IT या दूसरे माध्यम से वोटिंग को शत प्रतिशत तक लाया जा सके। राजस्थान लोक सेवा आयोग की ओर से गुरुवार को विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की प्रस्तावित परीक्षा दिनांक जारी की गई है, जिसकी विस्तृत सूचना आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध है। आयोग सचिव राम नरेश मेहत ने बताया कि पुरा लेखपाल, सहायक पुरा लेखपाल, शोध अध्येता, रसायन एवं शोध अधिकारी, कला, साहित्य, संस्कृत एवं पुरातत्व विभाग प्रतियोगी परीक्षा 2024 का आयोजन 3 एवं 4 अगस्त 2024 को किया जाना प्रस्तावित है।
बयाना के रहने वाले निश्चल मित्तल ने ऑल इंडिया फर्स्ट रैंक हासिल की है। मुंबई में 25 लाख की नौकरी मिली, लेकिन संतुष्टि नहीं मिली। नौकरी करते हुए यूपीएससी में इंडियन इकोनॉमिक सर्विस का एग्जाम दिया और ऑल इंडिया फर्स्ट रैंक आई। निश्चल के पिता बयाना में ही इलेक्ट्रिक की दुकान चलाते हैं। निश्चल मुंबई स्थित स्विस बैंक में ऑथराइज्ड ऑफिसर के पद पर कार्यरत है। निश्चल की बहन बताती हैं कि गुरुवार को ही भाई का सिलेक्शन आरबीआई मैनेजर के पोस्ट पर हुआ है, लेकिन वो आईईएस ही ज्वाइन रखेंगे। लेकिन वो आईईएस ही ज्वाइन करेंगे। निश्चल के पिता शशि मित्तल बयाना कस्बे में इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान चलाते हैं। मां कुसुम हाउसवाइफ हैं। उन्होंने कहा कि मिडिल क्लास होने के बावजूद परिवार ने मेरे करियर को लेकर हमेशा साथ दिया है। जयपुर में गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर गुरुवार शाम को आरएसी बैंड ने एसएमएस स्टेडियम स्थित शहीद स्मारक पर स्वर लहरियां बिखेरी। अतिरिक्त महानिदेशक पुलिस आरएसी विशाल बंसल ने बताया कि यह आयोजन आम नागरिकों के लिए किया गया। बैंड वादन में सेंट्रल बैंड, हाड़ी रानी बैग पाइपर बैंड के साथ ही आरएसी एवं जयपुर पुलिस बैंड के मधुर स्वर लहरियां बिखेरी। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि पुलिस महानिदेशक साइबर क्राइम रवि प्रकाश मेहड़ा थे। यह आयोजन हर साल गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर किया जाता है। बैंड धुन सुनने के लिए बड़ी संख्या में लोग आते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने देशवासियों को गुरुवार को गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर शुभकामनाएं देते हुए कहा कि आज हम उन सभी स्वतंत्रता सेनानियों को सलाम करते हैं जिन्होंने बड़ी से बड़ी शहादत देकर देश को आजादी दिलाई। केजरीवाल ने गुरुवार को छत्रसाल स्टेडियम में आयोजित समारोह में कहा, आज हम अपने उन सभी जाबांज सैनिकों को सलाम करते हैं जिन्होंने आजादी के बाद 75 साल हमारे देश की सीमा पर अपनी जान की बाजी लगाकर लोगों की रक्षा की। हम उन किसानों, मजदूरों, उद्योगपतियों और व्यापारियों, वैज्ञानिकों, महिलाओं और युवाओं को भी सलाम करते हैं जिन्होंने इन 75 साल में देश का विकास करने के लिए अपना योगदान दिया। राजस्थान के एडीजी आनंद श्रीवास्तव एक ट्रैप के मामले में गवाही देने के लिए भरतपुर कोर्ट पहुंचे, जबकि न तो ट्रैप के मामले की तारीख थी और न ही कोर्ट ने उन्हें नोटिस दिया था। कोर्ट साल 2019 से उन्हें 29 नोटिस दे चुका है, लेकिन वह नहीं आए। कोर्ट ने एडीजी की गिरफ्तारी के वारंट जारी किए, लेकिन वे नहीं आए। गुरुवार को वे अचानक कोर्ट पहुंच गए और गवाही देने के लिए एप्लीकेशन लगाई, लेकिन कोर्ट ने उनकी एप्लीकेशन को स्वीकार नहीं किया। एडवोकेट सुदेश शर्मा ने बताया कि मामला 2006 का है। भरतपुर जिले के नदबई थाने पर धर्मपाल सिंह नाम का एक कांस्टेबल तैनात था, जिसे एसीबी ने ट्रैप किया था। प्रदेश भर के नेत्रहीन खिलाड़ी खेल मैदान पर अपने हुनर का जलवा बिखेरते नजर आएंगे। उदयपुर में पहली बार इस तरह का खेल हो रहा है, जिसे देखकर आप भी दंग रह जाएंगे। दृष्टिहीन क्रिकेटर प्रतियोगिता शहर में पहली बार होगी। इसमें दृष्टिहीन खिलाड़ियों के लिए छर्रे डली हुई बॉल होगी और जिसकी आवाज के एहसास पर वे शॉट लगाएंगे। शुरुआती दौर के मैच 20 ओवर के होंगे, बाद में ओवर को घटाकर 15 कर दिया जाएगा। राज्य स्तरीय दृष्टिहीन क्रिकेट प्रतियोगिता 27 से 29 जनवरी तक भंडारी दर्शक मंडप गांधी ग्राउंड में होगी। आयोजन राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन ब्लाइंड और rotary club of Udaipur Meera के साझे से करवाया जा रहा है।
केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री डॉक्टर भागवत कराड़ ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कुशल नेतृत्व में देश प्रगति कर रहा है। मोदी सरकार की जन कल्याणकारी व विकास की नीतियों की बदौलत ही दुनिया में भारत की इकोनॉमिक तीसरे नंबर पर आ गई है। देश की जीडीपी बढ़ाने में एमएसएमई का सबसे बड़ा योगदान है। केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री कराड़ ने कोटा प्रवास के दौरान पत्रकारों से संक्षिप्त बातचीत में यह बात कही। लघु उद्यमी संवाद कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि पहले देश की जीडीपी में सबसे बड़ा योगदान कृषि का होता है, अब एमएसएमई का है। इसका जीडीपी में तैतीस फीसदी योगदान है। देश में रोजगार सृजन का भी सबसे बड़ा क्षेत्र एमएसएमई का है। अब हम सब मिलकर विकासशील भारत बनाएंगे। मोदी सरकार ने समाज के हर वर्ग को आगे बढ़ाने और आत्मनिर्भर बनाने का काम किया है। राजस्थान लोक सेवा आयोग ने गुरुवार को संस्कृत शिक्षा विभाग में प्राध्यापक विद्यालय के आठ विषयों के लिए बावन पद तथा सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग में प्रोग्रामर के 216 पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी किया है। आयोग के सचिव रामनिवास मेहता ने बताया कि प्राध्यापक पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन 31 जनवरी से 29 फरवरी 2024 की रात्रि 12 बजे तक एवं प्रोग्रामर के पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन 1 फरवरी से 1 मार्च 2024 की रात्रि 12 बजे तक किए जा सकेंगे। ऑफलाइन आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। राजस्थान के मुख्यमंत्री bhajanlalsharma के निर्देश पर अवैध खनन गतिविधियों के खिलाफ राज्यव्यापी संयुक्त अभियान जारी है। अभियान के दौरान नागौर के मुंडवा के पास अवैध खनन का बड़ा और अनोखा मामला सामने आया है। माइंस विभाग ने लीज धारक को अभी खनन कार्य शुरू करने की अनुमति नहीं दी, उससे पहले ही एक लाख टन से अधिक खनिज सिलिका सैंड का अवैध खनन कर लिया गया। इससे राज्य सरकार को करोड़ों रुपयों का नुकसान पहुंचाया है। अब जांच के बाद नियमानुसार दस गुना जुर्माना वसूला जाएगा। जानकारी मिलने पर खान सचिव आनंदी ने दूसरे जिले के अधिकारियों की विशेष टीम गठित कर मौके पर भेजकर जांच कराने पर पूरे मामले का खुलासा हुआ है। जांच में बड़ी मात्रा में अवैध खनन पाया गया है। वहीं अब विभाग ने कड़ी कार्रवाई करते हुए इस तरह के दो स्थानों पर एक लाख आठ हजार तीन सौ पांच टन से अधिक अवैध खनन आकलन कर बड़ी कार्रवाई की है। ग्यारह करोड़ नब्बे लाख से अधिक का जुर्माना प्रस्तावित किया गया है। जोधपुर में कृषि विभाग की ओर से कृषकों को बैलेंस शीट तैयार करने के लिए जागरूक किया जाएगा। कृषि विभाग के अधिकारी इसके लिए कृषकों को भी प्रोत्साहित करेंगे। बैलेंस शीट में खेती से उत्पादन आय का ब्यौरा और लागत संबंधी जानकारी संधारित कर सकेंगे। इससे कृषकों को यह पता रहेगा कि किस खेती से कितनी आय हुई, वे लाभ हानि की गणना भी कर सकेंगे। सबसे बड़ा लाभ ये होगा कि इसी बैलेंस शीट में कृषकों को खेत में उपयोग किए जाने वाले उर्वरक और रसायन के बारे में भी जानकारी संधारित करने के लिए जागरूक किया जाएगा। इससे फसल में किस रोग के प्रकोप के नियंत्रण के लिए किस रसायन का छिड़काव किया, साथ ही कितने दिन के अंतराल से छिड़काव करने पर रोग पर नियंत्रण हो पाया।
बीकानेर में गणतंत्र दिवस पर जिला पुलिस ने चौकसी बढ़ाई है। शहर भर में संदिग्ध लोगों से पूछताछ एवं बाहरी लोगों के बिना पुलिस सत्यापन के ठहरने की सूचना पर पुलिस ने बुधवार को सघन चेकिंग अभियान चलाया। जेएनवीसी थाना इलाके की स्वर्ण जयंती आवासीय योजना में जांच करने के दौरान पुलिस अधीक्षक खुद मौके पर पहुंची। अभियान अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक शहर दीपक शर्मा, सदर सीओ शालिनी बजाज, गंगा शहर सीओ मुकेश सोनी के नेतृत्व में चलाया गया। इसमें गंगा शहर, बीछवाल, जेएनवीसी एवं सदर थाना पुलिस ने संयुक्त रूप से हिस्सा लिया। बारां के हरनावदा शाहजी कस्बे में बावड़ी बालाजी मंदिर के जीर्णोद्धार के साथ ही यहां सत्यनारायण भगवान मंदिर पर होने वाले शिव परिवार प्राण प्रतिष्ठा समारोह की शुरुआत 27 जनवरी को कलश यात्रा के साथ होगी, जिसमें 1100 कलश के साथ कस्बे में विशाल शोभा यात्रा निकाली जाएगी। भामाशाह परिवार के वैद्य श्याम सुंदर शर्मा, गोपाल लाल व डॉक्टर परमानंद शर्मा ने बताया कि पांच दिवसीय आयोजन ज्ञानानंद तीर्थ भानपुरा के जगत गुरु शंकराचार्य, स्थानीय रामानंद संत आश्रम के महामंडलेश्वर अभिराम दास त्यागी महाराज एवं अयोध्या धाम के महामंडलेश्वर बालक दास महाराज के सानिध्य में होंगे। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।